हेलो एवरीवन, मैं अंतरिक्ष भटनागर और आप सभी का LegalEdge के यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और अगर हम कैलकुलेशन ट्रिक्स की बात करें ना, तो कैलकुलेशन ट्रिक्स में इससे पहले मैं एक वीडियो ऑलरेडी ले चुका हूं जहां पे मैं डिवीजन की ट्रिक्स सिखाया था कि आप डिवाइड को कैसे फास्ट कर सकते हो। तो अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखा हुआ है तो प्लीज आप वो वीडियो जरूर देखना, काफी कुछ सीखने को आपको मिलेगा और कैलकुलेशन आपकी बहुत आसान हो जाएगी। और आज की इस वीडियो में ना हम बात करेंगे मल्टीप्लीकेशन की ट्रिक को लेके। देखिए, अगर हम बात करें सर data interpretation है, तो data interpretation में नो डाउट कैलकुलेशन तो काफी कुछ होती है। आपका एडिशन अच्छा होना चाहिए, सब्ट्रैक्शन आपका अच्छा होना चाहिए, इसके अलावा आपको मल्टीप्लीकेशन भी आपका फास्ट होना चाहिए, डिवीजन भी आपका फास्ट होना चाहिए। तो इसी सीरीज को हम लोग लेके चल रहे हैं। तो डिवीजन की ट्रिक मैं बता चुका हूं, आज हम बात करेंगे मल्टीप्लीकेशन को लेके। देखिए मल्टीप्लीकेशन पे ना मैं दो वीडियो लेके आऊंगा, एक वीडियो तो हम आज देखेंगे, इसके बाद में एक वीडियो मैं और लेके आऊंगा, क्योंकि मल्टीप्लीकेशन में बहुत कुछ है, काफी कुछ चीजें उसके अंदर है। देखिए अगर मैं मल्टीप्लीकेशन की बात करूँ ना, तो सबसे पहले आपका एडिशन तो स्ट्रांग होना चाहिए। अगर एडिशन आपका स्ट्रांग अगर है ना, तो कहीं ना कहीं आप मल्टीप्लीकेशन को बिल्कुल फास्ट कर सकते हो। इसके अलावा अगर मैं मल्टीप्लीकेशन में और बात करूं कि सर और क्या पता होना चाहिए, तो आपको टेबल्स याद होना जरूरी है, स्क्वायर भी याद होना जरूरी है, क्यूब भी आपको याद होना जरूरी है, जो कि कैलकुलेशन में आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। देखिए अगर टेबल्स की बात करें ना, तो टेबल्स आपको कहां तक याद होना चाहिए सर? टेबल्स कम से कम थर्टी तक आपको याद होना चाहिए, स्क्वायर कम से कम आपको थर्टी तक याद होना चाहिए, इसके अलावा जो क्यूब है, क्यूब आपको ट्वेंटी तक याद होना चाहिए। अगर आपको ये सब अगर याद है ना, तो इसका मतलब मेरा ये मानना है कि कहीं ना कहीं कैलकुलेशन में आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। ओके, ध्यान रखना टेबल्स थर्टी तक, स्क्वायर थर्टी तक और क्यूब कहां तक, ट्वेंटी तक याद होना चाहिए। लेकिन अब बात आती है, चलिए सर हमने ये भी कर लिया, अब इसकी एप्लीकेशन का यूज कैसे करेंगे, मल्टीप्लीकेशन को फास्ट कैसे करेंगे, तो कुछ तरीके समझेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे, अगर मेरे सामने कोई भी टू डिजिट के नंबर है, अब टू डिजिट के नंबर को अगर मैं मल्टीप्लाई करना चाहता हूं तो सर हम कैसे कर सकते हैं, फास्ट कैसे कर सकते हैं? मल्टीप्लाई करना तो ऑब्वियस सी बात है, हम सभी को आते हैं, लेकिन आप फास्ट कैसे करेंगे वो समझेंगे। देखिए एक मेथड का मैं यूज करूंगा। आपने एक मेथड पढ़ा होगा क्रिस क्रॉस मेथड, तो क्रिस क्रॉस मेथड का थोड़ा सा एक अपडेटेड वर्जन मैं कर सकता हूं, लगाऊंगा कुछ मैं क्रिस क्रॉस मेथड जैसा, लेकिन थोड़ा सा एक अपडेटेड वर्जन टाइप से कह सकते हैं। तो यहां पे अगर देखेंगे तो कैसे बनेगी चीजें, थोड़ा समझना। जैसे अगर मैं नंबर की बात करूं सर, 49 इंटू सेवेंटी थ्री लिखा हुआ है, समझना 49 इंटू कितना, 73। बहुत ध्यान से देखना, चीजें बहुत सिंपल है, बहुत आसान है। आपको करना क्या है सर, फोर इंटू सेवन, अच्छा फोर इंटू सेवन यानी कितना, 28 आएगा, सिंपल 28 लिखिए।
Nine into three twenty seven आएगा। सिंपल आप ट्वेंटी सेवन लिख दीजिए, कुछ नहीं करना है, सीधा सीधा मल्टीप्लाई किया। Four into seven twenty eight, nine into three twenty seven, ये मैंने किया। अब आपको करना है क्रॉस मल्टीप्लाई, तो फोर इंटू थ्री, सब फोर इंटू थ्री यानी कितना ट्वेल्व आएगा। Nine into seven, sir nine into seven कितना सिक्सटी थ्री आएगा। इसको अगर मैं आपस में प्लस करता हूं, सब प्लस करने पे यहाँ पे वैल्यू कितना आएगा सेवेंटी फाइव आएगा। कितना आएगा सेवेंटी फाइव आएगा। हाँ एक बात ध्यान रखना, अब सेवेंटी फाइव लिखा कैसे होगा, यूनिट प्लेस के नीचे जीरो लिख दो, यहाँ बिल्कुल फिक्स है, ये जीरो हमेशा आएगा ही आएगा, चाहे यहाँ पे टू डिजिट आए या थ्री डिजिट आए, कितने भी आए, यहाँ पे जीरो आपको लिखना है। अब इसके बाद बिल्कुल आप सेवेंटी फाइव को लिख दीजिए और इसको आपस में प्लस कर दो, सिंपल प्लस करिए, ये कितना आएगा सेवन, ये कितना आएगा सेवन, एट प्लस सेवन कितना फिफ्टीन, कैरी कितना वन, टू प्लस वन कितना थ्री, और आंसर क्या बनना चाहिए three five double seven. Correct answer कितना आएगा थ्री फाइव डबल सेवन। बहुत सिंपल सा तरीका था। एक और एग्जांपल के थ्रू समझेंगे जिससे और भी चीजें क्लियर होना चाहिए। जैसे लिखा है नाइनटी थ्री इंटू फिफ्टी फोर। अच्छा नाइनटी थ्री इंटू फिफ्टी फोर है तो नाइनटी थ्री इंटू फिफ्टी फोर कैसे आएगा वो समझते हैं जरा। आपको करना पहले क्या है, nine into five, nine into five यानी कितना फोर्टी फाइव बनेगा, थ्री इंटू फोर यानी कितना ट्वेल्व आना चाहिए, सिंपल है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, nine into four, nine into four कितना थर्टी सिक्स होगा, यहाँ पे फाइव इंटू थ्री कितना फिफ्टीन होगा। इसको अगर मैं आपस में प्लस करता हूं तो प्लस करने पे कितना फिफ्टी वन आएगा, कितना फिफ्टी वन आएगा। यहाँ पे आप जीरो लगा लीजिए और सिंपल यहाँ पे आप फिफ्टी वन को लिख दीजिए और इसको आपस में प्लस कर लेते हैं। ये कितना आएगा टू, ये कितना टू, फाइव प्लस फाइव कितना टेन, कैरी कितना वन और ये कितना फाइव। आंसर क्या हो गया फाइव जीरो कितना डबल टू। देखिए मेरे हिसाब से ना मेथड काफी आसान है, सिंपल है, और अगर ये टू डिजिट के जो नंबर आ रहा है इसको अगर आपने माइंड में अगर ऐड कर लिया ना तो आंसर बहुत जल्दी आएगा, ठीक है ना। और देखेंगे तो बहुत ज्यादा कोई मेहनत नहीं है, सिंपल है। आपको बस नाइन फाइव इनका टेबल तो याद हो गई होगा, आप बस वो लेके यहाँ पे ध्यान रखना है यूनिट प्लेस के नीचे जीरो लिखना जरूरी है, इसको लिखना मत भूल जाना। अगर आपने जीरो नहीं लिखा, डायरेक्ट आपने फिफ्टी वन लिख दिया तो आंसर फिर नहीं मैच करेगा, इस जीरो को लिखना मत भूलना। जैसे अगर मैं एक और एग्जांपल की तरफ बढ़ूं, सर एक और एग्जांपल अगर देखेंगे तो क्या है सिक्सटी फोर इंटू एट्टी टू है, कितना पे सिक्सटी फोर इंटू में कितना एटी टू है। अब देखो होगा क्या, सिक्स इंटू एट कितना फोर्टी एट आएगा, कितना फोर्टी एट आना चाहिए, टू इंटू फोर कितना एट आएगा, एट तो आया है पर लिखना मुझे क्या जीरो एट, ध्यान रखना हमेशा टू डिजिट लिखना है, जीरो एट आना चाहिए। ओके अब कर दीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई, सिक्स इंटू टू यानी कितना ट्वेल्व आएगा, फोर इंटू एट यानी कितना थर्टी टू आएगा, इसको आपस में ऐड किया कितना फोर्टी फोर आना चाहिए, तो यहाँ पे आप जीरो लगा लीजिए, यहाँ पे आप फोर्टी फोर कर लीजिए इसको आपस में अगर आप प्लस करते हैं तो सर लास्ट में कितना 8 बन जाएगा, यहाँ पे कितना 4, 8 प्लस 4 कितना 12, कैरी कितना 1, और आंसर कितना आएगा 5248। कितना आंसर है 5248। बहुत सिंपल सी मेथड है, देखेंगे तो बहुत आसान है, बस आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो और आंसर जल्दी जल्दी आ जाएगा। इसको भी देखते हैं सर, ये भी कैसे बनेगा। जैसे लिखा क्या है 98 इंटू कितना 89, ठीक है, अगर ऐसा लिखा हुआ है तो पहले कर दो 9 इंटू एट कितना आएगा 72 आना चाहिए, 8 इंटू नाइन ये भी कितना आएगा 72 आना चाहिए। अब करो क्रॉस मल्टीप्लाई, 9 इंटू नाइन यानी कितना 81 बनेगा, 8 इंटू एट यानी कितना 64 आएगा। इसको अगर मैं आपस में प्लस करता हूं तो कितना आएगा 145 आना चाहिए। देखो यहां जीरो तो लगाना ही लगाना, ये बिल्कुल ध्यान रखना। यहाँ पे कितना आएगा 145, इसको आपस में अगर प्लस करते हैं तो ये कितना आएगा 2 आएगा, 7 प्लस 5 कितना 12, कैरी कितना 1, 4 प्लस 3 कितना 7, और 7 प्लस 1 कितना 8, और ये मेरे पास में क्या हो गया आंसर हो गया। देखिए मेथड में मेरे हिसाब से सिंपल सी चीजें हैं, आपने पहले इनका मल्टीप्लाई किया फिर इनका मल्टीप्लाई किया, वो आपने यहाँ पे लिखा, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई किया हुआ है, आपस में प्लस किया हुआ है, और यहाँ पे जीरो लगाना है, ध्यान रखना यूनिट प्लेस के नीचे जीरो आएगा, फिर जो भी ये नंबर आया हुआ है उसको आप लिखो और प्लस कर दीजिए। देखिए प्लस आप करेंगे आंसर ऑटोमेटिक निकल के आ रहा है, ठीक है। तो अब इस पे आपको प्रैक्टिस करनी है, अब जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतनी स्पीड आपकी बढ़ जाएगी, ठीक है ना। हाँ, अगर ऐसा हुआ कि सर आ, मैंने प्रैक्टिस नहीं किया है तो आई थिंक उतना स्पीड इंप्रूव नहीं हो पाएगा। स्पीड को इंप्रूव करने के लिए ना आपको नो डाउट प्रैक्टिस आपको करना ही करना पड़ेगा। ये तो हमने बात की सर 2 डिजिट के नंबर को लेके। अब थोड़ा सा आगे और बढ़ते हैं और अब मैं थोड़ा सा ये बताऊंगा कि अगर सर मेरे सामने कभी भी कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स आ गया, कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स अगर है और उनका मल्टीप्लीकेशन मुझे करना है तो फास्ट तरीके से कैसे होगा वो समझना, जल्दी आंसर कैसे आएगा। जैसे नंबर मैंने के लिया है 23 इंटू 24, थोड़ा डिटेल में समझना कि मेथड मैं क्या लगा रहा हूं पहले वो समझना। जैसे 23 इंटू 24 था ना, तो 24 को मैं ऐसा लिख सकता हूं 23 प्लस कितना 1, ऐसा लिखा हो सकता है। 24 क्या बन सकता है 23 प्लस 1 बन सकता है। अब 23 का अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो 23 इंटू 23 मतलब ये 23 का स्क्वायर बनना चाहिए, और 23 इंटू 1 करोगे तो 23 आएगा। अच्छा 23 का स्क्वायर कितना होगा 529 होगा, और प्लस यहाँ पे कितना 23 होना चाहिए। इसको आपस में प्लस कर लेते हैं, 520 प्लस 20 540 होगा, 540 प्लस कितना 12, 540 प्लस 12 यानी कितना 5 5 कितना 2 आंसर आना चाहिए। करेक्ट आंसर कितना आएगा 552 आएगा। देखिए जैसे मैंने कहा था ना कि मल्टीप्लिकेशन में या कैलकुलेशन को फास्ट करने के लिए ना स्क्वायर की जरूरत बिल्कुल पड़ेगी। अब जितने ज्यादा आपको स्क्वायर याद होंगे वहां पे तरीका लगा सकते हो। अब इसमें करना क्या है, ये तो मैंने आपको पूरा डिटेल में समझाया हुआ है।
इतना लिख के नहीं करना है आपको, सिंपल सा क्या ध्यान रखना है, अगर कभी भी मेरे पास में कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स अगर आया ना, तो कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स के केस में हम क्या करेंगे सर, जो छोटी वाली वैल्यू होगी, जो छोटी वाली वैल्यू है ना, जैसे 23 इंटू 24 था, जो छोटी वाली वैल्यू है ना सर, इसका मैं हमेशा स्क्वायर निकालूंगा, हमेशा क्या निकालूंगा, स्क्वायर निकालूंगा छोटी वाली वैल्यू का, और इसको आपस में प्लस कर दूंगा। सिंपल सा तरीका है। अगर आप नंबर का स्क्वायर याद है तो सीधी कितना आएगा 529, और 529 प्लस कितना 23, 529 प्लस 23 क्या बन जाएगा 552। आसान। मतलब अगर मुझे लगता है कि अगर मुझे स्क्वायर अगर याद है ना, तो सर ये तो मन में भी हो सकता है, कोई डिफिकल्ट टास्क नहीं है, एडिशन ही तो करना है, ऐड आप कर सकते हैं, आपने प्लस कर दिया तो आंसर आ गया। जैसे मैं और भी एग्जांपल करके दिखाता हूं, जैसे लिखा है क्या सर, 14 इंटू कितना 15, 14 इंटू 15, तो करना क्या है, पहले 14 का स्क्वायर, अच्छा 14 का स्क्वायर कितना होगा 196, 14 का स्क्वायर कितना होगा 196 होगा, प्लस यहाँ पे क्या 14, प्लस यहाँ पे कितना 14, आप ऐड कर दो, आंसर कितना का 210 आएगा, आंसर कितना 210 आएगा। सेम अगर मैं इसको देखता हूं 21 इंटू 22, छोटी वैल्यू क्या है 21 है, तो 21 का स्क्वायर, अच्छा 21 का स्क्वायर क्या होगा 441 होगा, प्लस यहाँ पे कितना 21 कर लीजिए, प्लस कितना 21, यानी कितना आएगा 462 आना चाहिए, कितना आएगा 462 आएगा। सेम अगर मैं इसको देखूं 26 इंटू 27, अच्छा 26 इंटू 27, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे 26 का स्क्वायर करेंगे, 26 का स्क्वायर कितना होता है 676 होता है, प्लस यहाँ पे कितना 26 हो जाएगा, इसको आपस में प्लस कर लीजिए, देखो 670 प्लस 20 690 हुआ, 690 प्लस कितना 12, यानी कितना आएगा 70 कितना 2, ये आंसर आ गया। इजी था, सिंपल था। कभी भी अगर आपको दो कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स दिखते हैं ना, तो दो कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स पे बहुत आसान सा तरीका है, आप हमेशा छोटी वाली वैल्यू का स्क्वायर निकालिए। हमेशा मैं क्या करूंगा, छोटी वाली वैल्यू का स्क्वायर निकालूंगा, उसको आपस में प्लस कर देंगे, जैसे 14 का स्क्वायर प्लस 14, 21 का स्क्वायर प्लस 21, 26 का स्क्वायर प्लस कितना 26। सिंपल मैं करता हूं, उम्मीद करता हूं चीजें क्लियर होंगी, समझ में आया होगा। इसके अलावा मल्टीप्लीकेशन में और भी तरीके हैं, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे। बाकी जब तक आप इनकी प्रैक्टिस करना, चीजों को देखना और मल्टीप्लीकेशन में और क्या-क्या तरीके हो सकते हैं वो नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे। बाकी आज के लिए thank you, bye bye, take care, all the best.